कौन कितना अमीर है अगर ये जानना है तो समझें कि उसकी कमाई हुई दौलत किसी आदमी की वो योगता है जिसके सारे वो आगे कई दिनों तक जिन्दा रह सकता है यानि वो आज काम करना बंद कर दे तो वो बिना कमाई कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता है यही उसकी अम पसकार दोस्तों, रीडर्स बुक्स हम में आपका फिर से श्वागत हैं। और हम चर्चा कर रहे हैं रिच डैड, पूर डैड की, जिसे लिखा है रावाटी कियोशाखी ने। रावाटी कियोशाखी कहते हैं कि आज की करज़िदार सोसाइटी दो बाते मानती हैं। पहली ये कि खुद का एक घर होना चाहिए। दूसरी ये कि सेलरे अगर बढ़ गई तो फिर एक ज़्यादा बड़ा घर खरीच सकते हैं। पर ऐसे सोच ऐसे स्ट्राटीजी के वज़े से परिवाज ज़्यादा कर्ज में फंस जाता है। लोग बुरी तरह से पैसों की तंगी का सामना करने लगते हैं। वो लोग अपनी जॉब में बहुत अच्छी सेलरी उठा रहे होते हैं। लेकिन इस सोच की वज़ा से वो सेविंग नहीं कर पाते। इसे हाई रिस्क लेने या जोखिम भरी जिन्दगी कह सकते हैं। और इसका कारण छोटा सा है। ऐसे लोगों में पैसे की समझ ना होना, पैसे को कैसे मैनेज करते हैं। ये पता ना होना, 90's की दसक में जॉब्स की बहुत ज़्यादा गिरावट आई थी। डिशेशन आया था और तब ये बात पता चली कि जो मिडल क्लास हैं वो पैसे के मामले में इतना सुरच्चित हैं। तब से लेकर आज तक बहुत कुछ बदला है। अच्छी बात ये है कि ओसत मिच्वर फंड खरीदने वाले आदमी नौकरी में टैक्स और मोडिगेट चुकाने में अपने बच्चों की कॉलेज की फिस देने के लिए पैसे बचाने में अपना क्रेडिट कार्ड का हिसाब साफ रखने में बहुत ज़्यादा विज़ी रह करते हैं फिर वो किसी दूसरे को हायर करते हैं उसके काबिलियत पर फरोसा करते हैं और वो जैसा कहते जाते हैं वो वैसा करते जाते हैं क्योंकि जो पड़ा लिखा मिडिल कलास वर्ग है जो की पैसे को समालना नहीं जानता वो हमेशा यही सोचता है कि जो की मत उठाओ में कुछ नहों उसके पीछे का असल कारण यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी जो balance sheet होती है उनके खरचे ज्यादा होते हैं इनकम कम होती है या यू कहें कि उनकी संपत्ति वाला यानी assets वाला कालंग खाली रहता है तो कोई गलत बात नहीं होगी और जब लाइफटाइम वाला मौका आता है ना तो ये लोग उस मौके का फायदा नहीं उठा पाते क्योंकि इन लोगों के पास पैसे ही नहीं होते इन्वेस्ट करने के लिए अगर पैसे के समझ आपको है तो आप थोड़ा थोड़ा निवेश करके बुध बुध से सागर भरके अमी या मिडिल क्लास जो वर्ग है वो ऐसे इन्वेस्टमेंट को जो कि भरा मानता है पर वो ये नहीं जानता कि प्रावलम्स इन्वेस्टमेंट में नहीं है प्रावलम्स उनकी सोच में है उनकी ना समझी में है वो ये नहीं जानते कि पैसा कहा लगाना है वो हमेशा अपने प पहना चाहते हैं तो यह समझना जरूरी है आप किसी के लिए काम करते हैं सैलरी पर काम करने वाले बहुत जदा लोग मालिक को या अपने सेर होल्डर को अमीर बना रहे होते हैं आपकी कोशिसे मेहनत और सफलता से दरौसल आप नहीं सफल होते हैं आपका मालिक सफ़ल होता है और उसे उसके retirement के लिए मदद मिल रहे होती है अच्छा दूसरा आप सरकार के लिए काम करते हैं आप समझ सकते हैं जब आप काम करते हैं पैसे कमाते हैं तो उसका एक हिस्सा टेक्स के रूप में सरकार को दिया जाता है तीशरा अगर आपके पास घर है जिसे आप अपना ऐसर्स मानते हैं जो कि दरसल एक लाइबिल्टी है वो आप बैंक के लिए काम करते हैं क्यों? क्योंकि आप उन घरों के उपर लोन ले रखा है और वो लोन चुकाने के लिए क्रेड़िट कार्ड का करजु चुकाने के लिए धिन रात महनत करते हैं तो आप सिर्फ जादा कड़े महनत से काम करते जाएं तो समस्या ये है कि तीनों ही मामलों में आपको और जादा महनत करनी पड़ेगी और फायदा आपको नहीं मिलेगा, किसी और को मिलेगा, तो आपको ये सीखना पड़ेगा कि आपकी जादा मेहनस से किस तरह आपको और आपके परिवार को फायदा हो, मान लिजिए कि अगर आप ये फैसला कर भी लेते हैं, कि आप सिर्फ अपने काम से काम रखेंगे, पर पैसो कि समझ ना होने की कारण, उसके मैनेज करने की समझ ना होने की कारण, आपको ये नहीं पता होता कि, आपके लक्ष को किस तरह से निर्धारित किया जाएं, अक्सर लोग अपने प्रोफेशन को बनाय रखना चाहते हैं, अपनी सैलरी के सहारे, अपनी संपत्ति को, अपने को बड़ा करना चाहते हैं पर जब उनकी संपत्ती बढ़ती है तो वो किस तरह से अपने सफलता का आकलन करते हैं कब कोई दूसरा आदमी ये महसूस करता है कि वो अमीर है कि उसके पास धौलत है और संपत्ती और दायतु के बीच का बैलन्स कैसा है ये सब बातें भी समझना उतना ही जरूरी है तो फिर सवाल वही है कि अमीर कैसे बना जाए अमीर बनने के लिए आपकी संपत्ती आपकी सफलता आपकी आसपास का महौल आपके दौलत इन सबके बारे में आपको सोचना पढ़ेगा Assets and Liabilities के बारे में सोचना पढ़ेगा सबसे important है कि अपने दिमाग को हमेशा खुला रखना पढ़ेगा क्योंकि ये जिन्दगी भर का subject है आपको ये subject जिन्दगी भर पढ़ना है सीखना है और अमेरी के राय पर हमेशा आगे बढ़ते जाना है तो इसी के साथ अब आगे बढ़ते हैं next chapter की तरफ